बूल कर भी अपने पर्स में ना रखें ये चीजें जाने वालेट से जुड़े वास्तु टिप्स हर किसी व्यक्ति की चाहा होती है कि उसके खर्चों में कमी आने के साथ आयमे वृद्धी हो हाला कि इसके लिए सबसे जरूरी बातकड़ी मेहनत करना और फे जूल खर्चों को नियंतरित करना होता है लेकिन इसके साथ ही आप पर्स वालेट से जुड़े कुछ वास्तु टिप्स को अपना कर लाप्त प्राप्त कर सकते हैं कुछ चीजों को हमें अपने पर्स में कभी नहीं रखना चाहिए आये उनके बारे में जानते हैं अपने पर्स में चाबी कभी भी नहीं रखनी चाहिए इससे आर्थिक हानी होती है 2. अपने पर्स में कागज के रुपयों को कभी भी मोड़ कर नहीं रखना चाहिए 3. वालेट में भूल कर भी रुपयों के साथ कोई बिल रसीद या टिकट नहीं रखना चाहिए इससे आर्थिक विवाद बढ़ता है 4. पर्स में बीडी से ग्रेट या गुटखा आदी नहीं रखना चाहिए 5. पर्स बायने जेब में रखना शुब होता है 6. रात्री में सोते समय पर्स अपने सिर्वानी ना रखें बलकि उसे अलमारी में रखें 7. शुष्ट के समय या शौक चाले में पर्स आगे वाली जेब में रखें 8. कटने या फट जाने पर पर्स को तुरंत बदल लेना चाहिए 9. यदि कर्ज या उसका ब्याज देना हो तो वेहराशी पर्स में नहीं रखनी चाहिए 10. पर्स में नोट वसिक्कों की जिगह अलग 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 अखें 10. तथा सिक्कों को किसी बंद करने वाली जिगह रखें 11. अपने पर्स में किसी पूर्णिमा को लाल रेश मी कपड़े में चुटकी भर या 21 दाने अखंडित चावल बांद कर छुपा कर रखने से बेवजिख खर्च नहीं होता है 12. हर जन्म दिन पर अपने वालेट में एक नोट छोटा या बड़ा पर अपने पिता या माता के हाथों से केसर का तिलक लगा कर पूरे वर्ष रखें अगले जन्म दिन पर इन नोट को किसी कहिया को दे और अगले वर्ष के लिए फिर एक नोट पर तिलक लगा कर रख दे इस से आय बढ़ती है